Hello and welcome to maths for me. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि सीबीएसई का latest guidelines जो है, जिसमें एफएक्यूज़ मतलब frequently asked questions different centres से जो पूछे गए डिफरेंट स्कूल से, उस उसका जवाब में कुछ आंसर्स मिला है, जिसमें से स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से जो एसएसटी का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें क्या इंपॉर्टेंट है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, और जो टीचर्स के लिए, इवेल्युएटर के लिए, इन्विजिलेटर के लिए और कोऑर्डिनेटर के लिए, ऑब्जर्वर के लिए और अदर ऑफिशियल्स के लिए कौन से कलर का पेन को यूज़ करना है, स्टूडेंट्स को कौन से कलर का पेन यूज़ करना है, आज के एग्ज़ाम में से चेंजेज होने वाला है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स बहुत सारे मिस्टेक्स किए हैं फर्स्ट वाले एग्ज़ाम में और सेकेंड एग्ज़ाम में, कैपिटल लेटर्स का यूज़ कर दिए हैं, वो स्टार वाले कॉलम में जो था और हैश वाले में अनअटेम्प्टेड वाले में डार्कन नहीं किए हैं, वो मिस्टेक नहीं करेंगे। उससे रिलेटेड एक वीडियो बना हुआ है, टॉप राइट कॉर्नर में आप देख सकते हैं क्लिक करके, वो मिस्टेक नहीं करना है आपको। अब हम लोग बात कर लेते हैं कुछ पॉइंट्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग ये ट्वेंटी नंबर पॉइंट जो दिया हुआ है, ट्वेंटी वन नंबर पॉइंट, यहाँ पर हिस्ट्री लिखा हुआ है, एक्चुअली में यहाँ पर होना चाहिए था एज Social Science. तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस क्या है, क्वेश्चंस के नंबर कितने रहेंगे, नाइन्टी मिनट टाइम मिलेगा आपको, मैक्सिमम मार्क्स फोर्टी है। तो इसमें क्वेश्चन पेपर में टोटल सिक्सटी क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें से फिफ्टी को अटेम्प्ट किया जाना है। सिक्सटी क्वेश्चंस में से फिफ्टी अटेम्प्ट करना है और सारे क्वेश्चंस के इक्वल मार्क्स रहेंगे। उसके बाद क्वेश्चन पेपर का फोर सेक्शंस रहेगा, A B C and D, और सेक्शन ए में ट्वेंटी फोर के क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें अटेम्प्ट करना है ट्वेंटी क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन से ट्वेंटी फोर तक सेक्शन ए रहेगा। उसके बाद सेक्शन बी का बात करें तो इसमें ट्वेंटी टू क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर, ट्वेंटी टू क्वेश्चंस में से एटीन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव से लेकर फोर्टी सिक्स तक सेक्शन बी रहेगा। और सेक्शन सी में ट्वेल्व क्वेश्चंस रहेंगे, ये केस बेस्ड स्टडी वाला क्वेश्चन है, जिसमें से टेन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन से फिफ्टी एट तक ये रहेगा। और lastly section D, section D में दो मैप वाले मैप बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे और दोनों ही को अटेम्प्ट करना है, फिफ्टी नाइन नंबर और सिक्सटी नंबर क्वेश्चन में। और सेवन्थ नंबर में बोला गया है कि the first twenty questions in section A, eighteen questions in section B and ten questions in section C attempted by a candidate will be evaluated. इतने क्वेश्चंस को इवेल्युएट किया जाएगा, ट्वेंटी फर्स्ट सेक्शन ए में, एटीन सेक्शन बी में, टेन क्वेश्चंस सेक्शन सी में, और डी वाला कंपलसरी है।
और ये स्टूडेंट्स के लिए इंफॉर्मेशन हो गया। अब जो इवेल्युएटर्स, इन्विजिलेटर्स और बाकी स्टूडेंट, साथ में स्टूडेंट के लिए भी कौन से कलर का पेन का यूज़ करेंगे उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। ये बताया गया है आपका पॉइंट नंबर टेन में। पॉइंट नंबर टेन में क्या बताया गया है, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में कि which colour ink pen should be used by different functionaries. तो based on suggestions received by the CBSE it has been decided that the pen and the colour used in term 1 examination will be as follows with effective from 26/11/2021। 26/11/2021 के बाद से जो भी एग्जाम हुआ होगा उसमें ये फॉलो होगा। थर्टी, थर्टीएथ में या, अ, जो आपका एग्जाम हो रहा है या उसके बाद ये फॉलो होगा। स्टूडेंट्स को ब्लैक या ब्लू बॉल पॉइंट पेन का यूज़ करना है, इन्विजिलेटर को red ball point pen use करना है, इवेल्युएटर को red ball point pen use करना है, कोऑर्डिनेटर को red ball point pen use करना है, ऑब्जर्वर को red ball point pen use करना है, ऑल अदर ऑफिशियल्स को red ball point pen use करना है। लास्टली यहाँ नीचे में क्या लिखा है, use and possession, possession of black और blue pen other than students is not allowed at all in examination centres. Students के अलावा किसी के पास होना भी नहीं चाहिए ब्लैक ब्लू कलर का पेन और उसका यूज़ भी नहीं होना चाहिए। यानी कि स्टूडेंट्स के अलावा जितने लोग इवेल्युएशन पर्पस में या फिर फंक्शनरीज हो गए एग्जामिनेशन के, उनके पास कौन से पेन होने चाहिए, सिर्फ रेड बॉल पॉइंट पेन। तो रेड बॉल पॉइंट पेन का यूज़ करेंगे। पिछले एग्जामिनेशन में, अ, इन्विजिलेटर्स के लिए जो था वो रे-, रेड कलर का पेन, अ, ब्लू कलर का पेन था, ब्लू और इवेल्युएटर के लिए था, अ, आपका रेड कलर का पेन, कोऑर्डिनेटर के लिए ब्लैक कलर का, ऑब्जर्वर के लिए ब्लू कलर का। इस तरह अलग-अलग कलर के पेन्स पिछले एग्जाम तक यूज हो रहे थे, लेकिन अब जो है वो सिर्फ रेड कलर के पेन को यूज़ करेंगे इन्विजिलेटर, इवेल्युएटर, कोऑर्डिनेटर, ऑब्जर्वर और ऑल अदर ऑफिशियल्स। और स्टूडेंट्स को पहले के तरह ब्लू और ब्लैक बॉल पॉइंट पेन का यूज़ करना है। That's all. We will meet again in some other video. Share this video with your friends and keep watching.